आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा प्रश्न है, आप समचुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के लिए किस युक्ति का चयन करेंगे, हमें बताना है, ठीक है। तो देखिए, समचुंबकीय क्षेत्र का क्या मतलब होता है, एक समान एक समान चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। तो वैसा क्षेत्र जहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की, चुंबकीय जो क्षेत्र है उसकी तीव्रता क्या हो, एक समान हो, ठीक है। तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने के लिए हम लोग जो होता है वो हेल्महोल्ट्ज कुंडली का इस्तेमाल करते हैं, ठीक। किसका उपयोग करते हैं, हेल्महोल्ट्ज कुंडली का उपयोग करते हैं। यह एक ऐसी युक्ति होती है जिसके कारण हम क्या करते हैं, जहाँ पे हमें एक समान चुंबकीय क्षेत्र की आवश्यकता होती है वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, हेल्महोल्ट्ज कुंडली लगा करके वहाँ पर एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। अगर इसकी हम थोड़ी बनावट देखें तो क्या होता है कि दो कुंडली होती है, ठीक है, इस प्रकार से वृत्ताकार कुंडली होती है जिसे एक ही अक्ष पे रखा जाता है, ठीक है, एक ही अक्ष पे रखा जाता है और इन दोनों की जो बीच की दूरी होती है वो इनकी त्रिज्या के बराबर होती है। मान लीजिए ये केंद्र है, ठीक है, और इसकी ये त्रिज्या है जिसकी दूरी हम मान ले रहे हैं आर है, ठीक है, त्रिज्या है तो ये दूरी क्या हो गई, आर हो गई, ठीक है। और इन दोनों के बीच की जो सेपरेशन होती है, इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है वो भी कितनी होती है, इनके त्रिज्याओं के मान के बराबर होती है, ठीक है, आर। और इसे एक अक्ष पे ही रखा जाता है। जब इस पे विभवांतर लगाया जाता है, ठीक है, तो धारा के कारण इससे उत्पन्न जो चुंबकीय क्षेत्र होता है वो क्या होता है, समान होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से यह व्यवस्थित होता है। तो इसी को हम लोग हेल्म हेल्महोल्ट्ज कुंडली कहते हैं। इसके लिए जो हमारे पास चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के लिए सूत्र होता है, चूंकि एक के कारण ये क्या है, दो कुंडली है, तो दो कुंडली कारण जो हमारे पास आता है विद्युत क्षेत्र की, सॉरी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता हेल्महोल्ट्ज कुंडली के लिए वो होती है म्यू नॉट एट I N बटा रूट अंडर एक सौ पच्चीस गुने आर, ठीक है। ये दोनों कुंडलियों के कारण जो बी जो तीव्रता आती है, बी टोटल लिख दे रहे हैं, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता वो आती है, जहाँ पर आई क्या है, धारा का मान, और इसमें धारा जो होता है वो समान रूप से समान मान होता है धारा का और समान दिशा में होती है, समान दिशा में दोनों कुंडली के कारण, ठीक है। तो यहाँ पर और एन क्या है, ये जो कुंडली के लिए जो टर्न्स होती है, फेरों की संख्या, और यहाँ पे आर क्या है, इन दोनों के बीच की दूरी है, ठीक है, जो इनकी त्रिज्याओं के बराबर होती है। तो ये हमारे प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।